अज मैं आपके साथ सेर करने वाले हूँ DIY Center Table Tray So now let's start the procedure and I am sure that you are going to enjoy this video So now let's start यहां पर मैंने लिया है एक मिठाई का box यह भी recycle करने वाले हूँ मैं और यह मैंने लिया है cloth Actually यह मेरे पास एक carry bag था और इसका ऐसा जो material है वो ऐसा है something like plastic and shiny but it is very good तो मैं इसको recycle करने वाले हूँ तो इसको मैं cut करके यह मिठाई के box में अंदर लगाऊंगी वो cloth हम यहां शिपकाएंगे बट यह part थोड़ा open है तो वाह में यह जो इसके box के साथ जो यह हाया है उसकी sides यह cut करके ऐसे cut करके वो मैं यहां पर ऐसे चिपका दूँगी और फिर बाद में वो cloth लगा दूँगी तो जो यह sides है open sides वो नहीं दिखेगी नाउ वी विल अपलाई a glue and we will stick this cloth on this यह हमने stick कर दिया है अब हमने जो strips काटी थी ऐसी वो हम ऐसे side पे लगा देंगे to hide this this cardboard हम यह stick कर देंगे ऐसे तो चारो तरफ मैंने यह golden strips लगा दी और अब हम बार की तरफ लगाएंगे यह lace तो यह हमारा tray बनकी ready हो गया इसकी चारो तरफ हमने lace लगा दी है और पीछे की तरफ मैंने एक waterproof मेरे पास paper पड़ा था golden self adhesive paper वो मैंने लगा दिया है तो in case अगर कुछ पानी बाने भी गीरा तो खराब नहीं होगा आगे की तरफ तो यह प्लास्टिक का जो है यह भी waterproof है means durable भी है और waterproof भी है तो in case कुछ spill हो गाए तो भी कोई problem नहीं तो एकदम zero cost DIY हमारा ट्री बनकी ready हो गया इससे मैंने place किया है मेरे center table के उपर उसके उपर मैंने एक यह bottle रग दिया यह empty bottle के अंदर मैंने pottery flowers रखके उपर artificial succulents रग दिया तो यह हमारा एक soap इस बनकी ready हो गया यह tray को आप आपके dining table के उपर रख सकते हो आपके घर में कोई भी corner पर रख सकते हो तो I hope you like this my video just let me know how it is please like, share and subscribe and please comment thank you for watching see you soon, bye